नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. यहाँ पर मैं आपको मैच से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देने की पूरा कोशिश करूंगा, जिसके मदद से आप एक बेहतरीन फैंटेसी टीम कॉम्बिनेशन बनाने में कामयाब होंगे। After toss, pitch report, playing eleven, कुछ फर्दर अपडेट, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सभी मैं आपको telegram channel पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसीलिए telegram channel के साथ जुड़ना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ telegram channel से जुड़ सकते हो। इस चैनल पर मैं हर रोज़ इंपॉर्टेंट मैच को डिटेल्स एनालाइज करके कवर करता हूँ और स्टैटिकली एंड लॉजिकली प्रेडिक्शन देता हूँ, जिसके मदद से आप ना सिर्फ स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसीलिए इस चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। शुरुआत करते हैं साउथ अफ्रीका और नीदरलैंड्स के बीच में थर्ड ओडीआई मैच प्रेडिक्शन, जो खेला जाने वाला है सेकेंड अप्रैल चार बजकर तीस मिनट पर। कहाँ पर? वंडरर स्टेडियम जोहानिसबर्ग पर। आप देख रहे थे पिच रिपोर्ट। वंडरर स्टेडियम पर जो पिच रहता है ना, वो जनरली बैटिंग पैराडाइज विकेट रहता है। यहाँ पर ज़्यादा एडवांटेज बैट्समैन को मिलने वाला है एज़ कंपेयर टू बॉलर, लेकिन फास्ट बॉलर को भी मदद मिल सकता है, क्योंकि साउथ अफ्रीका पर जो पिच रहता है ना, ये जनरली हार्ड पिच रहता है और हार्ड पिच के ऊपर हमेशा फास्ट बॉलर को एडवांटेज मिलता है। इसीलिए आप पेसर और बैट्समैन के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिए। यहाँ पर अभी तक 51 ओडीआई मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने 23 और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने 28 टाइम्स मैच ओन किया है। फर्स्ट इनिंग्स की एवरेज स्कोर की बात करें तो 246 है, मतलब यहाँ पर अच्छा खासा स्कोर बनता है। हाईएस्ट स्कोर साउथ अफ्रीका के है 439, आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा रन है। और लोएस्ट स्कोर वेस्ट इंडीज़ की है। अब स्कोरिंग पैटर्न देख लीजिए, पिच के बारे में आपको और करीब से समझ में आ जाएगा। 200 से below 16 time, 200 to 249 10 times and 250 to 299 11 times and 300 above 14 times run जा चुका है। मतलब आप समझ सकते हो इस पिच के ऊपर आपको ज़रूर अच्छा खासा स्कोर देखने को मिल जाएगा। खास करके साउथ अफ्रीका की टीम अगर पहले बैटिंग करे तब उस कंडीशन में 300 प्लस आपको ईजिली रन देखने को मिल जाएगा। इस वेन्यू के ऊपर पिछले कुछ मैच का रिकॉर्ड आप देख सकते हो। 2022 में 20 मार्च बांग्लादेश और साउथ अफ्रीका के बीच में एक मैच खेला गया था, जिसमें से बांग्लादेश ने बैटिंग पूरा कोलैप्स कर गया था 194 पर, लेकिन साउथ अफ्रीका ने वो रन आसानी से चेज कर दिया था। आप देख सकते हो फिर से साउथ अफ्रीका और पाकिस्तान के बीच में एक मैच खेला गया था, वहाँ पर हाई स्कोरिंग हुआ था। पहले इनिंग्स में 341 और सेकेंड इनिंग्स में भी 300 प्लस रन गया था। इसलिए आप सोच सकते हो इस पिच के ऊपर स्कोर आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा, अगर बैट्समैन खुद गलती ना करे तो। जैसे बांग्लादेश ने गलती कर दिया, पूरा कोलैप्स कर दिया था, इसी तरीके से साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड के बीच में भी एक मैच खेला गया था, उस मैच का भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं साउथ अफ्रीका की possible playing eleven with recent form, with head to head record, with venue record, मतलब सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। डीकॉक के साथ आपको बावुमा को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। डीकॉक ने पिछले मैच में फ्लॉप हो गया था, नाइन रन पर आउट हो गया था, लेकिन डीकॉक इस मैच में अच्छा कर सकते हो। इस वेन्यू के ऊपर नाइन मैच में 484 रन और 53 की एवरेज है क्विंटन डिकॉक की। ओडीआई में 53 एवरेज काफ़ी ज़्यादा होता है, आप समझ सकते हो, खास करके जब ओपनिंग बैट्समैन हो। उसके बाद टेम्बा बावुमा का रिकॉर्ड आप देख सकते हो, ये भी रिसेंट दो मैच में एक शतक और एक मतलब पिछले मैच में 19 रन किया था, इसलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। और इस वेन्यू के ऊपर 52 की एवरेज है, तीन मैच में 158, मतलब तीन मैच में 158 रन, आप समझ सकते हो 52 की एवरेज है, इसलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। नंबर तीन पर आपको वेंडर डिवीजन को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिकॉर्ड इस वेन्यू के ऊपर ठीक ठाक है, पाँच मैच में 123 रन और 41 की एवरेज है। पिछले मैच में 31 किया था। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है और सामने नीदरलैंड्स है, मतलब ये आपका मतलब कुछ करके मतलब कुछ रन करके दे सकता है। मार्करम है, मार्करम बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकता है। पिछले मैच में 51 रन के साथ एक विकेट चटका दिया था और इस वेन्यू के ऊपर भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है। डेविड मिलर अगर साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग करे तब उस कंडीशन में आप मिलर को पिक कर सकते हो। नेदर अगर साउथ अफ्रीका पहले बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में मिलर का बैटिंग आना थोड़ा डाउटफुल है, इसलिए आप मिलर को ड्रॉप कर सकते हो जब साउथ अफ्रीका की टीम पहले बॉलिंग करे। जब साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग करे तब उस कंडीशन में आप मिलर को भी पिक कर सकते हो। हेनरी क्लासन का भी सेम। उसके बाद मार्को जॉनसन ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में विकेट चटकाया, इसलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है और पिछले मैच में एक विकेट चटका था। मगाला का रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, काफ़ी शानदार फॉर्म है। पिछले मैच में तीन विकेट चटका दिया था, बहुत इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। नोकिया का भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो, ठीक ठाक है। पिछले मैच में दो विकेट चटका दिया था, ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में विकेट चटका। अनफॉर्चुनेटली पिछले मैच में कागिसो रबाडा ने विकेट लेस गया था, लेकिन रबाडा अक्सर विकेट लेस नहीं जाता है, आप जानते हो रबाडा को किस टाइप का प्लेयर है, इसलिए आप रबाडा को जरूर बैक कर सकते हो। तबरेज शम्सी ने पिछले मैच में तीन विकेट चटका और इस मैच में भी तबरेज शम्सी विकेट चटका सकते हैं। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो जॉनसन के साथ आपको कागिसो रबाडा और मगाला को देखने को मिल जाएगा। डेथ में कागिसो रबाडा, मगाला और नोकिया भी आ सकता है। बेंच पर कुछ प्लेयर है, मुझे लगता है इस मैच में पार्नेल को मौका मिल सकता है। अगर पार्नेल खेलते हैं तो इसका रिसेंट फॉर्म आप देख लीजिए। लुंगी नेगिडी को भी इस मैच में मौका मिल सकता है, इसका भी फॉर्म आप देख लीजिए। अगर नेगिडी खेलते हैं तो ये मास्टर पिक होने वाला है। इसके पास विकेट टेकिंग एबिलिटी है, खास करके ओडीआई मैच में। आप देख सकते हो ओडीआई में 44 मैच में 72 विकेट है, मतलब हर एक मैच में विकेट चटकाते हैं ऑलमोस्ट दो दो करके।
अगर फॉर्चून खेलते हैं, फॉर्चून का भी ये रिकॉर्ड है, आप देख सकते हो। हेनरिक्स अगर ओपनिंग करते हैं तब हेनरिक्स का रिकॉर्ड आप देख लीजिए, लेकिन जब मिडिल ऑर्डर में खेलते हैं तब थोड़ा परफॉर्मेंस थोड़ा अप एंड डाउन रहता है। आप देख लेते हैं नेदरलैंड्स के possible playing eleven with recent form, head to head record, venue record. Vikramjit Singh के साथ आपको मैक्स ओडेड को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। विक्रमजीत ने पिछले मैच में 45 रन किया था, मैक्स ओडेड ने पिछले मैच में 18 रन पर आउट हो गया था। आप चाहो तो विक्रमजीत सिंह को इस मैच में भी बैक कर सकते हो। मैक्स ओडेड मास्टर पिक होने वाला है क्योंकि ये ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच पे डिसेंट स्कोर करता है। मूसा नादीब अहमद का ये रिसेंट फॉर्म है, पिछले मैच में सत्रह रन किया था, आप चाहो तो इसको पिक कर सकते हो। बैरिस का भी ये रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो। एडवर्ड्स पिछले मैच में पाँच रन पर आउट हो गया था, लेकिन आपको ये डिसेंट स्कोर करके दे सकते हैं। निदारा मनु ने पिछले मैच में फोर्टी एट रन किया था, आप चाहो तो इस मैच में भी इसको बैक कर सकते हो। सिराज अहमद पिछले मैच में विकेट ले गया था, लेकिन इसका रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, ये बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से, बॉलिंग से नहीं तो बैटिंग से, कहीं ना कहीं से आपको पॉइंट देने ही वाला है, इसलिए आप चाहो तो ज़रूर सिराज अहमद को इस मैच में भी बैक कर सकते हो। आर्यन डट का रिसेंट फॉर्म है, आप देख सकते हो, पिछले मैच में एक विकेट चटका था बारह रन के साथ। उसके बाद केलिनी है, केलिनी का भी रिसेंट फॉर्म है। पॉल वैन मैक्रीन पिछले मैच में विकेट ले गया था। फ्रेड क्लासन ने पिछले मैच में एक विकेट चटका था। आप चाहो तो इन दोनों को बैक कर सकते हो। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो फ्रेड क्लासन के साथ आपको मैक्रीन को देखने को मिल जाएगा, डेथ में यही दोनों आ सकते हैं। टॉम कूपर अगर खेलते हैं तो इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख लीजिए, दो मैच को छोड़ के ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में स्कोरिंग किया। किगमा का रिसेंट फॉर्म आप देख लीजिए, ये भी ऑलमोस्ट सारे के सारे मैच में विकेट चटकिया। इसी तरीके से कुछ और प्लेयर का भी नाम है, आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं fantasy team. Wicket keeper section से आपको डिकॉक को देखने को मिल जाएगा, ये मास्टर पिक होने वाला है। एडवर्ड्स को आप चाहो तो पिक कर सकते हो, ये अक्सर ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक आपको रन करके दे सकते हैं और विकेट कीपर सेक्शन से भी आपको कुछ पॉइंट दे सकते हैं, इसलिए आप चाहो तो एडवर्ड को जरूर पिक कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन से मैक्स ओडेट मास्टर पिक होने वाला है। अगर साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग करे तब उस कंडीशन में आप मिलर को पिक कर सकते हो, नहीं तो मिलर का बैटिंग आना थोड़ा डाउटफुल है। वेंडर डेसन मास्टर पिक होने वाला है, तेम्बा बाबुआ मास्टर पिक होने वाला है। और साउथ अफ्रीका में से जो जो बॉलर है ना, सारे के सारे बॉलर को आप पिक कर लीजिए, आंख बांध करके पिक कर लीजिए। अगर लुंगी नेगेटिव खेलते हैं तो इसको भी आप पिक करना। फिलहाल मागाला के साथ जाओ आप, उसके बाद मार्करम और मार्को जॉनसन को आप पिक कर लो। आकरमैन अगर खेलते हैं तो आकरमैन को आप पिक कर सकते हो, मेरवे अगर खेलते हैं तो इसको भी आप पिक कर सकते हो। फिलहाल मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप विक्रमजीत सिंह के साथ जा सकते हो, नहीं तो आप एडवर्ड्स के साथ जा सकते हो। एडवर्ड्स और विक्रमजीत सिंह, इन दोनों में से किसी एक के साथ आप जाओ। फिलहाल मैं अभी विक्रमजीत सिंह के साथ ही जा रहा हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर बात करें, अगर साउथ अफ्रीका की टीम पहले बॉलिंग करे तब उस कंडीशन में अब राबाडा, नोकिया और मागालो को कैप्टन वाइस कैप्टन कर देना। अगर साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग करे तब उस कंडीशन में डीकॉक, भाबुआ और वेंडर डिसन, इन तीनों में से किसी दो को करना। जब साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग करे, जब साउथ अफ्रीका की टीम पहले बॉलिंग करे तब इन तीनों में से किसी दो को कैप्टन वाइस कैप्टन करना। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।